दोस्तों नमस्कार जी, सीता जी के चैनल में आपका स्वागत है। आज पालक पनीर बनाएँगे हम। पालक काट कर रखे हैं। हम इसको उबाल दिए हैं। उबाल करके मिक्सी के जार में ऐड कर दिए। इसको पेस्ट बना दिए। बहुत अच्छा बना हुआ है पेस्ट। तैयार कर दिए। हमारे चैनल को लाइक करना, कमेंट करना। पेस्ट निकाल दिए वो। अब इसमें लहसुन कली आठ दस इसमें ऐड कर दिए। मिर्च भी हरी आठ दस इसमें ऐड कर दिए। अदरक टुकड़ा ले लिए थोड़ा सा। दो टमाटर काट करके ऐड कर दिए। सारे पीस के पेस्ट बना देंगे। हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। पेस्ट बन करके तैयार हो गया है। निकाल के रख दिए। पनीर काट करके तैयार कर रहे हैं। काट करके तैयार कर दिए। कढ़ाई रखती है, तेल गरम हो गया है। हल्का हल्का फ्राई करेंगे इसको। आप भी इस तरह बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है इस तरह बनाने से। ये फ्राई हो चुका है पनीर, इसको निकाल रहे हैं। फ्राई हो गया है। प्याज काट के रखे हैं, अब इसमें ऐड करेंगे। हमारे वीडियो आप अंत तक देखते रहिए। दो हरी मिर्च काट कर ऐड कर दिए। प्याज फ्राई करने के लिए कढ़ाई में ऐड कर दिए। अब इसको धीमी आंच पर फ्राई होने देंगे। नमक स्वाद अनुसार इसमें ऐड कर रहे हैं। आधे चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला ऐड कर दिए। दो चम्मच धनिया पाउडर इसमें ऐड कर दिए। सारे को मिक्स कर देते हैं। अब इसको अच्छी तरह से पकाएँगे हम। ये प्याज गल गया है। अब इसमें टमाटर पेस्ट ऐड करेंगे। आप भी इस तरह ट्राई कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। ये मसाला भून चुका है। अब इसमें पालक के पेस्ट इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इसको धीरे धीरे पकने देंगे धीमी आंच पर। बहुत अच्छा कलर आया हुआ है। अब इसमें उबाल आ गया है, पनीर इसमें ऐड कर रहे हैं। सारे मिक्स करेंगे अब।
चावल के साथ खाइए, रोटी के साथ खाइए, पूड़ी के साथ खाइए। दो मिनट ढक दिए हैं। ये सब्ज़ी बन कर के तैयार हो गया है। आप भी खाइए, बच्चों को खिलाइए, मेहमानों को खिलाइए, सबको खिलाइए। बहुत हेल्दी है। इतना अच्छा लुक आया हुआ है। खाने में भी टेस्टी लगता है। धन्यवाद।